मुझज़फरपूर के कुड़नी में तुर्की ओपी अंतरगत दर्यादपूर कफेन पंचायत के वाड साथ इस्थित एक सत्तू फैक्टरी में सुक्रुवार को रसोई गैस के रिसाफ से तेज धमाका हुआ गैस रिसाफ के साथ अचानक आग की तेज लपटे उठने लगी इसकी चपेट में वहां खाम कर रहे आधार दर्जन मजदूर जुलस गए जुलसे मजदूरों को नर्सिंग होम में भरती कराया गया है घटना के बाद फैक्टरी का सटर गिराकर संचालक मोहन ठाकुर फरार हो गया घायलों में से एक की पहचान मधौल निवासी असोक ठाकुर के रूप में हुई है अन्ने घायलों का इलाज चोरी छिपे कही कराये जाने की बात बताई जा रही है कुछ घायल मजदूर मनियारी के मरिचा के रहने वाले बताए जा रहे है इधर तुर्की ओपी प्रभारी रवी प्रकास ने घटना में तीन लोगों के घायल होने की जानकारी मिलने की बात कही है फैक्टरी संचालक फरार हो गया है मामला दर्ज करागी की कारवाई की जा रही है उन्होंने कहा कि घायलो का पताय लगाया जा रहा है बताया जाता है कि सत्तु फैक्टरी में चने को उबालने के लिए गैस को चालू किया गया इसी बीच पाइप के बीच में लगी रिंग से गैस का रिसाव होने लगा जब तक वहां काम कर रहे मजदूर कुछ समझ पाते आग की तेज लपटे निकलने लगी इससे मजदूर उसकी चपेट में आ गए तेज आवाज के कारण बरी घटना की आसंका में सभी उधर उधर भागने लगे अस्थान ये लोग एवा मजदूर ने किसी तरह आग पर काबू पाया अस्थान ये लोग वह तुर्की पुलिस की माने तो फैक्टरी देड़ दो साल से रुक रुक कर चल रही थी इससे पहले ये फैक्टरी दूसरी जगा थी मकान बनने के बाद यहां शिफ्ट की गई बताया जा रहा है कि फैक्टरी में वेवसाइक की जगा घरेलू और छोटे गैस सिलेंडर का उपियोग किया जा रहा था इस कारण हाक्सा हुआ इससे पहले भी फैक्टरी की मसीन की हालत को देखकर मजदूरों ने काम करने से इंकार किया था संचालक थोड़े दिन और चलाने की बात कहते हुए फैक्टरी संचालित कराता रहा शहमापूर्वी भी यहां इस तरह की घटना होते होते बच गई यहां कुछ नहीं हुआ है हलका सा गैस का रिसाब हुआ था जिसके कारण थोड़ा सा गैस जल गया और लोगों को फफुला पर गया मेरे पैर में भी फफुला है देखिए देखिए यह पूरा हम खुद भी जुलस गया और सबसे ज्यादा हम फफुला हो गया बस खतम किसी को यह नहीं है ऑपरेटर जो आया हुआ था उस दिन टेस्ट राइल चल ला था उस समय और उसमें से बस दो आदमी को फफुला हो गया है जैसा हमको फफुला है इतना ही उसको भी फफुला है मेरा नम प्रभाश कुमार हुआ हम मालिक हैं इसके कुमार कुमार है प्राज अप्राज उसे, आफ एक्रासा ओर्मावे पूंगे।